चलिए स्टार्ट करते हैं तो हमारी जो है सुप्रीम कोर्ट से संबंधित रिलेटर एक क्लास समलों की हो चुकी आज इस्टेंड बहुते कम है सरदी के कुछ ज्यादा प्रकूफ है क्या तीन दो पांच पांच दो साथ नाओ दर्स ग्यारा वारा तेरे तो पंदर सोरा सोरा देखा उसके हमने बात कर ली थी और साथ में हमने कुछ आर्टिकल क्लॉट एक्सटाविस वन लॉस्ट इसकी बात करता है जो सुप्रीम कोट के जो नया इधीस हैं इनकी नियुक्ति के संदर्व में और इसकी नियुक्ति के संदर्व में जो भी विवाद चल रहे हैं ना इनकी नियुक्ति संदर्व में उसके बात की हमने ज़िस फॉर्ट जर्ज़स के से लिए था फोर्फिस के समने देख लिया क्या होता है यह सारी चीज़ें जो स्वीज आई के अपउइंटमेंट में जो भी यह उलंगन किया गया वरिश्ता वाला इसको हमने देख लिया ल अच्छा री प्रेसिदेंशल रिफ्रेंस केस आया 1998 में इस तर्ड जिस केस हम लोग बोलते हैं थर्ड जिस केस हो गया उसके बाद फिर लिखें कि थर्ड बस यहीं तक हुआ है और निश्वंठांबे का थर्ड जिस केस बस यहीं तक हुआ ठीक है यानि मैंने समझाद जिसके आगे की बात लिखवाई नहीं है उसको तो लिखना है आप लोगों को ठीक है लिखें है दो हजार दो में एक मैड रुकना जरा स्वा इसको मुझे करने दो जर इस वाले पूरे पारग्राफ को मुझे पढ़की जरा बताओ देपो मैं क्या छूड गया उसमें अभी उनीश्वंठांबे वाला पूरा पारग्राफ थर्ज इस केस वाला जरा पढ़की पूरा प सब्सक्राइब करें जाता है तो को लिए मिला कराए बश्राचार गया इस आयोग में 6 सदस थे हाँ अब यहां तक है अब लिखिए इन 6 सदस्य निम्न थे यह 6 सदस्य निम्न है यह 6 सदस्य निम्न हैं पहला cji यह अज़स ळस्य निम्न है पहला cji ऑफ दूसरा सब्रह्यिंब कोटिटके दो अन्य वरिष्ट निया अधिस गया एक चैंछल में नहें तो पहले CJ होगा दूसरे नंबर पर देखेंगे सबस्क्राइब दो वरिंश्टन नइया अधिस और कहांकए सब्राइब कोटिष्टन नद्य एक विधी मंत्री तीसरे तीसरे नंबर पर हम देखें तीसरे नंबर पर एक विधी मंत्री कि चोगते नंबर पर हम देखें दो कि कानून के जानकार या प्रभुद्ध हो वेक्ति कि हैं अगला जब चार तरीके के लोग सामिल हैं सीजिय सामिल है दो वरिष्थम नयदी सामिल है सुप्रीम कोट के एक विधी मंत्री हो गया कारे पालिका के शदश और दो प्रभुध्य विक्ति ब्रेकर में लिख लेना राष्टपती की नजरों में कानून के जानकार दो प Google अफीं परबुद्ध हैंते ब्रम विक्तिएं इन परभुध्य विक्तियों की अ इन प्रबुद्ध हैं कि निउक्ति के लिए पिन परभुद्ध हैं कि में लिखणा के लिए एक तीन सबस्चिए एक तीन सदस्षी समूह का गठन किया जाएगा जिसमें प्रधान मंतरी कौमा नेता पृतिपक्ष विपक्ष का नेता एवं मुखन आधीश एवं मुखन आधीश ये CGI एवं CGI शामिल होंगे एवं CGI शामिल होंगे तथा यह समूह तथा यह समूह बहुमत के अधार पर निर्णे लेगा तथा यह समूह बहुमत के अधार पर निर्णे लेगा कि यह समों बहुमेत के धार पर निर्णाय लेगा पैराग्राफ चेंज कीजिए पैराग्राफ चेंज करेंगे लिए एन जे एसी नेशनल जुडिशल एपाइंडमेंट कमेटी एन जे एसी में एन जे एसी में जो मनें एन जे एसी की पिछले बार बात की थी नाम ने एन जे एसी में प्रतेक शदश्च को वीटो सक्ती प्राप्त है प्राप्त थी अब है क्या है थी थी एन जे एसी में प्रतेक व्यक्ति को वीटो सक्ती प्राप्त थी तथा NJAC तथा NJAC को भी बहुमत की अधार पर निर्णा लेना था तथा NJAC को भी बहुमत की अधार पर निर्णा लेना था तथा NJAC को भी बहुमत की अधार पर निर्णा लेना था परन्तू परणतु अक्टूबर चेहर की परणतु अक्टूबर अध्रिष्ता वाली, अधिस्ता वाली संविधान पीठ ने, JSKR की अधिस्ता वाली संविधान पीठ ने, NJAC को, NJAC को असंविधानिक करार दिया, NJAC को असम्वेधानिक करार दिया तथा तथा अपनी रिपोर्ट में तथा अपनी रिपोर्ट में यह स्पष्ट किया तथा अपनी रिपोर्ट में यह स्पष्ट किया कि तथा अपनी रिपोर्ट में यह स्पष्ट किया कि NJAC तो अपनी रिपोर्ट में यह है इस परश्ट किया कि NJAC नयाए पालिका में कि NJAC नयाए पालिका में कारे पालिका के हस्त छेप को NJAC नयाए पालिका में कारे पालिका के हस्त छेप को बढ़ावा देता है या उसके मर्ग खोलता है किके एंजेएसई नहाय पयलिका में कारइप पयलिका के हच्छेप के मार्ग खोलता है आता इस रिपोर्ट के अधार पर अता इस रिपोर्ट के अधार पर Supreme Court ने आता इस रिपोर्ट के अधार पर सु honestly ३ ने अक्टूबर 2015 में आता है इस रिपोर्ट के अधार पर सुप्रीम कोट ने अक्टूबर 2015 में NJAC को असम्वेधानी करार दिया तथा जिसके फलसुरूप जिसके फलसुरूप जिसके फलसुरूप को भी असम्वेधानी कहा और उसे समाप्त कर दिया जिसके फलसुरूप जिन्यान बेवेधानी कहा और उसको शमाप्त कर दिया पुना कोलेजियम वयुस्था ़ी法 की पुना कोलेजियम वयुस्था इस्थापित की बस्तार अजेशनी तो यह वा लिए को इसी को विश्छी के स्पार्ट का जाता है ओल में प्रियूंत्य के सब्सक्रण इं אבל को सब्सक्राइब कहते संदेख लिया था यह क्या फोर्ट इसके एक्जाम में आप सा डाइट पोछ लिया आता है कि कौन यह ठीक है जर्श के बारे में अब लिखे आटिकल 124 क्लॉज 3 आर्टिकल 124 क्लॉज 3 इसके अंदर सब क्लॉज 1 अब बात कर रहे हैं लोग आर्टिकल 124 क्लॉज 3 की इस clause 3 में दो sub clauses हम देखेंगे एक तो article 124 clause 3 sub clause 1 देखेंगे ठीक ना यह जो sub clause 1 है यह योगता की बात करता है Supreme Court के जो नया अध्रीस है क्या इनके अदर qualification होनी चाहिए क्या योगता होनी चाहिए ठीक है तो इसमें योगता में लिखे पहला point योगता में पहला point भारत का नागरीख हो दूसरा point दूसरा point लिखे भारत के किसी भी उच्च नयले में भारत के किसी भी उच्च नयले में कम से कम पांच वर्सों तक भारत के किसी भी उच्च नयले में कम से कम पांच वर्सों तक नयाधीश के रूप में कम से कम पांच वर्सों तक नयाधीश के रूप में कारत रह चुका हो, भारत के किसी भी नयाले में कम से कम पांच वर्सों तक नयाधीश के रूप में कारत रह चुका हो, या, देखें, तीन कंडिशन हैं, तीनों में या या करके लिखना है, या, किसी भी उच्छ नेले में या किसी भी एक या एक से अधिक उच्छ नेले में या या फिर या तो यह तो यह कंडिशन पूरी होनी चाहिए या हाई कोट रहा हो पांच वर्षों तक किसी भी हाई कोट मतलब नया अधीस रहा हो किसी भी हाई कोड में पांच वरसों तक या फिर किसी एक उचनेयले या फिर एक से अधिक उचनेयलों में कम से कम दस वरसों तक अधिवक्ता रहा हो कोई भी कंडिशन फुल्फिल हो या देश के किसी एक उचनेयले या फिर एक से अधिक उचनेयलों में कम से कम दस वर्सों तक लगातार अधिवक्ता के रूप में कारे कर चुका हो या या फिर राष्टपती की नजर में विधी का ग्याता हो या राष्टपती की नजर में विधी का ग्याता हो ठीक है अगला पॉइंट आले कारे काल टेन्योर कारे कारे काल कारे कारे काल तब रही को जो दिखे हो गया हहे के पंशेट बरस्स की आयू तक पध्धार्न करता है करके कोई निकाई यह यह नहीं कि 5 शाल यह क्या साल 65 वर्स की अजर में क्या lorsque मेर्ट में चया है रिटार्मेंट होता है तक बर्स की आई तक पद्धारना करता है आप जब आहरी ड़िए कारेकाल से पूर पदमुक्ती कारेकाल से पूर पदमुक्ती गूड मॉर्निंग कौन है लाइडर का तो कंकाल तो मैं यह को पढ़ा रहा था तो डर गई हो गया इसलिए सांस इतनी कारेकाल से पूर पदमुक्ती आर्टिकल 124 क्लॉज 4 आर्टिकल 124 में कारेकाल से पूर पदमुक्ती इसमें पहला और आटिकल 124 लोग फोर वह आठिकल 124 क्लॉज 3 का क्लॉज 1 में क्वालिफिकेशन थी और अर्थ टू में उसको क्या था ठेन्योर था आर्टिकल 124 फोर उसमें कारेकाल से पूर पदमुक्ती तो पहले दो पदमुक्ति यह दे सकता है अपना इस्तीफा देके रिजाइन दे मुख नयादीस एवं अन्य नयादीस अपना इस्तीफा राश्टपती को सौंप सौंपेंगे ठीक है पहला तो कारकार से प्रूपद मुक्ती हो सकती है जब यह अपना इस्तीफा दे दे और इस्तीफा किसको देंगे सौंप सारे के सारे अपना इस्तीफा देंगे राश्टपती को ठीक है दूसरा मुरत्पती हो जाए तो कारकार से प्रूपद मुक्ती होई गई और तीसरा संसद के दोनों सदन संसद के दोनों सदन साबित कदाचार एवं असमर्थता के अधार पर साबित कदाचार एवं असमर्थता के अधार पर साबित कदाचार कदाचार का अरोप लगया या असमर्थता का अरोप लगा तो साबित कदाचार एवं असमर्थता के अधार पर प्रस्ताव पारित करके प्रस्ताव पारित करके तथा राश्टपती मित्था राष्ट्पती दौरा और राष्ट्पती दौरा हटाए जासकता है बाई देखे अगर इनके उपर क्या लगा कज साभीत होगा साबित होगा देखे इनको हटाने की भी बड़ा जटिल प्रिया है इतनी आसान नहीं है इनको हटाने के लिए भी इनके उपर जो कदाचार का आरोप लग रहा है उस आरोप की जांश के लिए जांश कमेटी बठाई जाएगी ठीक है और वह जांश कमेटी जब बिल्कुल यह सबस्ट कर देगी कि हां इसके उपर जो लगया गए जो आरोप हैं वो क्या है बिल्कुल सही है तो फिर इसको इसके पर से हटा दिये जाएगा साबित कदाचारे ओम असमर्तता के अधार पर ठीक अब जड़ाएक हैडिन डालीजे नया अधीसों को उनके पस्टे हटाने की प्रक्रिया नया अधीसों को हटाने की प्रक्रिया आर्टिकल 124 क्लॉश 5 नया अधीसों को उनके पस्टे हटाने की प्रक्रिया आर्टिकल 124 क्लॉश 5 ठिक कि लिखे संसद को यह एधिकार है कि दिखे आट इक लिए 24 क्लॉच 5 क्या क्या रहा था से पूरपधमुक्ति आट comment 24 क्लॉच 5 क्या कह रहा है इन नादीसों को इनके पदաुने की प्रक्रिया तो यह जो प्रक्रिया है इस प्रक्रिया का निर्धारन कौन करेगा संसद करेगी तो लिए संसद को यह अधिकार है कि वह संसद को यह अधिकार है कि वह नया अधिसों को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया का निर्धारन करे ठेक आप देखे इनको जो हटानी की प्रक्रिया है ये काफी जटिल है कैसे जटिल है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि प्रक्रिया इसमें क्या होगा जब भी किसी मालीजे किसी भी सदन में कि इसमें नैधी सोग्कों के पत्से हटाने की जो प्रक्रिया है यह मैं कह रहुत है इसा संकलप लाय जाता है तो चाहे लोग सभव में संकलप कि दोनों ही सदन क्या करेंगे इस प्रस्ताव को पास करेंगे और यही कारण है कि अभी तक कोई कि भी सुप्रीम कोट के नया अधिस जो है अपने पस से हटाया नहीं गया आज तक उनिए सो ट्राइबे में पी सदाशिवम के उपर दिरूड लाया गया था और एक सदन ने पास भी कर दिया लेकिन फिर दूसरे सदन ने उसको रिबू हो नहीं दिया शुकृति और वह फेल की जाएगी तो मैंने कहा यह चाहये लोकसभा से सरुषयात किया जाए ब्लाया जाएगा औझार में पहली बार मैं चाहर हूं कि श्ंकल्प लाया गया कि फौनि जो है नया इदीज की उपर हम लोग क्या कर रहे हैं उसको पत्स से हटानी की प्रक्रिया लेकर चालू करने जा रहे हैं तो उस सदन को कहा जाएगा प्रधम सदन और अगर यह प्रस्ताव यह संकल्प लोगसभा में लाया गया तो उसके लिए 100 सदस्षों का लोग सबा के जो 100 सदस्षे हैं इनका क्या हो होना चाहिए एपृवल होना चाहिए सेहमती होनी चाहिए लोक्तवा के सव सदस इस फेवर में हो कि हाँ नाजी स्क्यू हम फ्रक्रिया चालू करने जा रहे हैं सव सदस्वाण अगर लोग सब्सम सदन है और अगर प्रतुम सदन कौन है राजसभा मतलब कि सुड़ात किस्ते कि जा रही है रास्तमा से तो यहां पर पचास अदस होने चाहिए फेवर में कि अधियार इनके मारकर जो है क्या बताया जाए कि फूर कि मैंने भी हटा के रख दिया मारकर अब यह मारकर इसमें डालने पड़ेंगे तो चाहर कि अधिया जो अधिया जो इंक का मुझाति नहीं बहुत खीचना पड़ता है मारकर को एंक सही रहती है तो बड़िया फिजलता रहता है कि अग्यों सरदी है यार कि अगर तो अब जिस भी सदन में पहली बार यह प्रस्ताव लाया जाएगा वो सदन क्या कहलाएगा प्रथम सदन और अगर प्रथम सदन है सदन में लाया गया सदन में माली के लोग सभा में लेते हैं लोग सभा के सौ सदन क्या किया है इस प्रस्ताव यानि इस तंकल पर अपने साइन कर दिये वह इसके फेवर में है कि हां हमें आश्म आप चालू करना आप यहींद यह सौथच सदन ताव सवफ फेवर में होंगे तो अगला यह आप सदन के पास के पास है क्यांता क्या दा आध अधर कि प्रस्ताव को किसी भी नियाले में है । चैयलेंज क्या सकता सद्रदन एंदर पूरी पावर है लोगजभा के स्पीकर तो लोगछभा कर साथ वे कर भी मैं रहा है सप्रीम कोट के निया अधिया के बरापर वरीता में अगर देखें तो लोगजभा को पूरी पावर है कि वो इस प्रस्ताव को अश्विकार भी कर दे या श्विकार भी कर दे अगर यह श्विकार हो गया कि अगर शुकार कर लिया कि ठीक है आगे बढ़ाते हैं तो अब जो नयाधिश के उपर इह वह कदाचार और असमर्चता का जो अरूप लगा है उस औरोफ किया करा जाएगी जाज करा लाने के लिए एक स्ताइट गहुभा एक जांच चेंटि की गथन करेंगे झाश समीत के अंतरगत कौन होगा तीन सदस्य होंगे कौन-कौन अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पर अगर लग रहा है सारो तो सुप्रीम कोट का एक वरिष्ट ने अधीस होगा देश के अंदर जितने भी हाई कोट हैं उन में से किसी भी हाई कोट का एक मुख ने अधीस होग करेंगा तो आगर कि पर आवुड़ लग रहा है तब से eo हो नी इसकाज लगा है तो सुप्रीम कोट का एक वरिष्ट हम ने अधिस आगर किसी वरिष्ट ने अधीस और सथ में एक विधी विशेषक चयह कोन होगा by का disparirpali का दमी हाद ने बीकिए जिसको राश्टां एक पॉइंट कर दे तो तीन सदस्ट्रों में से एक सुप्रीम कोट का वरिष्ट ने अधिस अरे यार लिखते तक नहीं बन रहा है यार ठीक है एक आपका हाई कोट का चीफ जश्टिस हो गया और एक आपका हो जाएगा विधी का ग्याता विधी विशेशक गे मतलब कि मैं मिंक डाल रहा हूं तो रहा है का हो रहा है अब यह जो जांच समीति है यह जांच समीति क्या करेगी इन आरोपियों की जांच करेगी अब जांच समीति है इन आरोपों की जांच करके और कह दिया कि इसक लगाएगा जो अरोप है वह गलत है तो यहीं से क्या हो जाएगा फिर से और कैंसुल हो जाए Dort लेकिन अगर जांस समित ने भी क्या कर दिया accept कर दिया कि हाँ यह आरोप सही है तो फिर से यह वापस कहा जाएगा वापस यह जाएगा speaker के पास निवास मैं पहले speaker के पास speaker को यहाँ पर भी अभी भी अधिकार है कि वो आरोपो को क्या कर दे अश्विकार कर दे अगर अश्विकार कर दे यहीं से बत खतम श्विकार कर लिया तो जाएगी जाएगी जांस कमेटी के पास जांस कमेटी अब उस पर क्या करेगी इन्विस्टिकेशन करेगी अगर जांस कमेटी ने भी कैंसल कर दिया तो तो वहां से भी कैंसल अगर जांज कमेटी ने क्या कर दिया उसको एक्सप्ट कर दिया तो अब वो रीपोर्ट जाएक जाएगी this week after पाज पिर से पावर है कि जांज कमेटी की report के बाद भी चाहे तो श्विकार कर दे और अगर श्विकार कर दिया तो फिर से यहां से खताम लेकिन अगर इस स्विकर ने एक बार फिर से स्विकार कर लिया इस स्विकार किया तो अब यह जाएगा कहां जिस सदन से यह स्टार्ट हुआ था प्रसम सदन कौन है लोगसभा है तो इसलिए यह व इसको पास किया गा और फिर यह जाएगा उसको पास करेगा और नई उसको उसके इस के पास अजैनल एगर प्रत्ण सवा-दन अन्य सब्सक्राइब सकत मुझे औह भी चाहे है जान्स कमिटी बनाएगा अब आधी कौन बराइगा सभापती मेंबर है यहां पर चाहिज कमेटी बनाने का वो देगा मादेश देगा सभापती जांश कमेटी बनेगी फिर उसको वही सारी पावर वैसे रासभा अब इस बर पहले रासभा में पास होगा यह दो बेटे तीन बहुमा से और फिर लोग सभा में जाएगा दोनों सदन पास करेंगे और राष्ट पती तो इसको जो है इस बनालो तीना एसको इस पौश तो बनालो बनालो कर दिए सबस्टार थे लेघ। परोपोलंग। करना है प्र्सक्राइब एकजम्हा पर आदिक है तो इसमें क्या है यह जो भटानी की जो प्रक्रिया है मैं कहा हूं कए तो साइन कर देंगे तो वह रीपोर्ट कहाँ जाएगी हाइद वूफ्ट पास जो भी पीठा सी नदिकारी है अगर प्रतम सदन लोगसभा है अगर प्रतम सदन लोगसभा है तो स्पीकर के पास जाएगी और प्रतम सदन राजसभा है तो सभापती के पास जाएगी उसके बास सभापती या स्पीकर अध्यक्ष को यह पावर है कि स्विकार करे अगर उसने स्विकार कर लिया तो अब सभापति या स्पीकर जो भी प्रसम सदन है जांसमीती का गठन करने का आधेश देगा और जांसमीती हो जाएगी अगर इसने स्विकार किया तो जांसमीती के अधार क्थन हो जाएगा व्यादिशन, उसके बाद, आगर इसने अपनी क्या करती है? था इस रिपोर्ट जो औरौफ है उनको शाहीर साबित कर दिया तो वो फाइल कहां जाएगी अगर इस प्लिप क्या लिया इसने अगर जो है इसको सविकार कर दिया के पास और जो पट तीन पहुमाँ से इसको क्या कर देगा पास करेगा मैं अघ्षोंटी प्रत आज होंगे तो कहां जाएंगी राशभा मेरा सभार भी और बंहें इन में से पास करेगा आप यह प्रताव है यह पहुंचेगा राश्पति के पास और राश्थ प्रती इसको पदमुक्त कर देगा तो तो रोग जो परसानना हो जिसने नहीं बना पाया भी परसानन जो भी होगा इस पीकर के पास ये तभापती के पास इस पीकर को पावर है अस्विकार करने की इसको भी पावर है अस्विकार की अस्विकार किया यहीं से सब खतम अगर स्विकार कर लिया यह इसने स्विकार कर लिया तो एक अरे यार दोनों इसे तरीके हैं अगर स्विकार कर लिया तो जांसमिती इसने भी स्विकार कर लिया तो जांसमिती ठीक है जांसमिती बनी जांसमिती तीन सदस्शी है तीन सदसी ठीक है अगर प्रथम सदन राज सभा है तो यह जांसमीति गठित करने का आदेश देगा सभापती अगर यह जांसमीति अगर यह जो है प्रथम सदन लोग सभा है तो जांसमीति गठित करने का आदेश देगा इस पीकर जांसमीति ने क्या कर दिया जांसमीति की र report में जो लगे हैं इसके उपर आरोप आरोप सही सावित हुए अघर आरोप में डो गये आरोप हो गये तो यह जो report है यह घूम करें कहां पहुंचेंगी इसे कर तो जो है रोप सिद्ध तो ये पहुचेगा घोम करके वापस से सभापती के पास सभापती को एक बर फिर से अधिकार है सुविकार करें अगर इसने सुविकार कर लिया इस बर फिर से स्पीकर ने इस पीकर ने सुविकार कर लिया या सभापती ने जो इस जाज कमीटी ने जो अपनी रिपोर्ट दी है उस रिपोर्ट को अगर इसने सुविकार कर लिया इसके पास पावर है सुविकार कर लिया तो यह चला जाएगा लोग सभाव के पास ठीट और लोग सभाव इसको क्या क करवाओना है कि अब यहां भी सभीकर क्या जहाजकार क्या ज्कमीटी ने और वापस च्राइभ के पास स्वेकर ने फिर सेगर दीया थिक है अब दिखर के स거ढ़लिया प्रसमें कर दिया फुर्ट प्यकरे करनिया कने लोग सभा के प्रबादिती है कि इंदल कितना टॉइए ठीस हो सता मुना आख दे फिर ओसकता है फिर थे लोग सभा हो सकता है कि नहीं तो वह शल चाहिट सफात कर है फिर्लोग सभा ने ईनी की पर्थम सदना पास कर दिया ठीक सारे रिपोर्ट इसारी व कोने के बाद पहले लोक सभा उनला वह पहले दूशरा सदन करेगा निस तक है फिर दूशरा सदन कर rugged फो तिर सनी करेगा है कि दूट sबुढ़ा ने ते सिर्फटीजिय कि नंग कि मा अभी तक फार्सी बोल रहा हूं फ्रेंज बोल रहा हूं अरेवियन है तो हिंदी ना है तो हिंदी बोल रहा हूं ना कि अगर उसने अश्विकार कर दिया तो उसको कोई जो है चैलेंज ही नहीं कर सकता अश्विकार मतलब अश्विकार इस पीकर ने अगर श्विकार कर कर टाइब यह तो उसको यह भी निहीं सकते कि सार आपने जांस कमीटी फिरक्राइब कर दी इसमें डिमाम में चल्लिंज कर सकते हैं शहब कै ARE als ह filter कि ओप लिखे कि यह इसको लिखवाने दरोड़ा था क्या नहीं ना पका स्शूरर ठेक लिखे 10 पहली बार पीस सदा शूम को हटाने की हटाने का प्रस्ताव लाया गया परन्तु परन्तु सदन में परन्तु सदनों में विशेज बहुंमत से पास नहीं हो पाया परन्तु सदनों में विशेज बहुंमत से पास नहीं हो पाया नहीं हो पाया तो अब जब करेंगी आर्टिकल लिखो लिखे सुप्रीम कोट का सेवा निवरत नयाधिश। सेवा निवरति के पश्चाथ भारत के किसी भी नयाले में अधिवक्ता के रूप में अधिवक्ता के रूप में कारे नहीं कर सकता। ठीक है नोट जड़ा एक नोट डाल के लिख लिजे नोट डाल के लिख लिजे राजपाल का पद राश्ट्रपती का पद या फिर सदन का सदश्य। या फिर सदन का सदश्य। सरकार के अधीन सरकार के अधीन लाब का पद नहीं माना जाएगा। क्या हो गया। देखो सुनो एक फिर से रिपीट कर दे रहा हूं पुरा हर चीज। कि आर्टिकल 124 क्लॉस 7 क्या कहता है सुप्रीम कोट का कोई भी डिटायर मजिस्ट्रेट भारत के अंदर किसी भी नैले में चाहे वह सुप्रीम कोट हो भाई अब सबसे ऊपर पत पर वह बैठा ना अब अगर सुप्रीम कोट कोई नया अधीस है तो अब भाई प्रमोशन ह कोई नया अधीस है तो अधिक्तम जा सकता है चीफ जस्टिस अफ इंडिया के पदपर फिर उसके उपर पदबस्ता है राजपाल का लोग सबागे सांसद बन सकता है या फिर राश्टपती बन सकता है अना ऊपर जाएगा विक्तिनाकी डिमोशन होगा उसका तो अगर होकर कि वापस से काम करने लग जाए नीचे वाले जगे पर या फिर उसको जो है बना दिया जाए मानके चलिए कि सुप्रीम कोड के जज को सपोर्ट किसी सरकारी नौकरी में रख दिया जाए सरकार पॉइंट करा दे तो पहली बात तो यह ना तो अच्छा एक बात और भी कर सकता है पावर फोल आदमी है ना तो वह हो सकता है कि उसके दबाब में देखे कि यारी तो सुप्रीम कोड का जज मेरे सामने खड़ा है और डिश्ट्री कोड का जज क्या हो अभी वह बहुत निचले लेवल पर है तो हो सकता है कि उसके डिशिजन है वह उसके प्रभाव में नाहीं सरकार के अधीन किसी लाभ के पद पर असीन होगा सरकार के अधीन लाभ का पद होता है नौकरी नौकरी चागो A, B, C, D, Great की कोई भी नौकरी हो वही माने लिखाया कि नोट डाल के माने क्या लिखाया कि राज्यपाल, राष्टपती, सदन के सदश्य, का है लोगसभा या राजसभा का सांसत, ये सरकार के अधीन लाब कपत नहीं माने जाएंगे, ठीक है, एक्जामपल ज़रा डाल के लि राष्ट वह एक सबाराओ गवर्नर भी रहे, हाँ, तो वो अलग है, वह अभी वो थे एक लिखाल से, बान्वेटरान भी क्यास पस गवर्नर थे, ठीक है, ये शुबाराओ छांच्च्च्च्च्च या उनत्तर के दसक्के थे, तो ये शुबाराओ ठे ब राष्टक्त सु वो क्या बने सुप्रीम कोट में जज़ बने और जब उनके जो है उसका उलंगन कर दिया गया सर्वचुता के सिधानत वाला उनको सीज़ाई ना बना करके और एंड्रे को बना दिया गया तो इन्होंने अपना रिजाइन दे दिया और यह कहां चले गए राज सभा के सांसद रहे केरे सेग्रे राज सवा ने रहे तेरा सबाफ है U- लागे सेगड़े राज सभा के सांसद रहेед उसके बाद वो Supreme Court में जज बने पहले रास्वा की संसत अफिर Supreme Court में जज सु सत्धाव राज्वा की संसत थे जोकि सुप्रीम कि संसत रहे हैं लेगे सुबाराओ आरा सुबा राष्ट्रपती इस बार नहीं देएwegen सुबाराओ राष्ट्रपती नहीं सुबाराओ ने यह भी सुप्रेम कोड के जसे तो बार राष्ट्रपती पद के लिए खड़े हुए कि सुबब राव राश्वपदी पत के लिए खड़े हुए कि कि चालू हो गया इनका कि अच्छा एक छी जड़ा देखो जहां पर मैंने लिखवाया था इनको हटाने की प्रक्रिया उसमें लाश्ट मैंने कि सदासिवूम लिखोः कि रामा संफवी लिखोः न्यूंटेज़ जबी भी रामा सिवम के ऊपर उन निश्चांब्य में खड़े हुए थे हाँ ठीक बढ़िया तो जो वी रामा स्वामी है वी रामा स्वामी के उपर क्या लाए गया था हटाने का प्रसाव लाए गया था और पी सदासिवम कौन थे चीफ जस्टिस अप इंडिया थे जो कि राजपाल पत के लिए खड़े हुए थे सुबाराव अधर चुनाओ को चुनाओ नहीं होता राजपाल को अपोइंट किया जाता है । तो राश्पति करेगा वह बद में बता हूं ठीक है राजपाल को अपॉइंट किय जाए गया चुनाओ मतलब कैसे होता है कि वह एक मतलब अपना नाम देंगे ना तो इसलिए जो है आदर सवाधी कंडिशन क्या है आइडिलिस्टिक की बीजेपी भी अपना नाम देगी केंड़ेट का नाम देगी तो फिर यह तो नहीं हो जाएगा एक ही पार्टी केवल दे रही है तो इसलिए जो है आदर सवाधी कंडिशन क्या है आइडिलिस्टिक की बीजेपी भी अपना नाम देगी केंड़ेट का कांग्रेज भी देगी और बनेगा उसी का जो सरकार होगी जिसकी पहुमत में भाई बनाना तो आखेकर राश्ट्पती को यह पॉइंट करना है ना और देखेंगे झिस राज्य में विपक्ष की सरकार आजाती है मैं फिर देखा जाए जो कि बिल्कुल मतला राजपाल एक अइसा बेजा जाए उनके दिल्ली में देखो केजरी वाल हमेशा जो है धरना दिये रहता है उसमें देखो आप जम्मो कास्मीर पे देखें है खतरनाक आदमी भेजा गया था तो हमेशा आप देखेंगे कि अगर विपक्षी सरकार आगी तो फिर जो है जो केंद्र में जो पार्टी होगी बहुमत में फिर अपना केंड़ेट ऐसा भेजेगी जो बिल्कुल से हर छोटी-छोटी सी बातों में नुक्स निकाले रहे हो तुरंत रिपोर्ट भेजे राश्प्रती के पास यह भी तो एक आधार है ना कि अगर जो है सही धंग से राज अपना काम नहीं कर पा रही तो वह एक राज विभाग को लिखकर के हर 15 दिन में वह रिपोर्ट भेजता है राज जपाल मंत्राली के राज विभाग को कि सही देखें काम नहीं कर पा रही यह क्या हो रहा है यह ब्रीच हो रही है संवेधानिक तंत्र की विफलता हो रही है राज्यों में संवेधानिक तंत्र की क्या हो रही विफलता हो रही है उसके आधार पर राश्पती शासन लगाने का एक और रहता है उम्हीद रहती है तो ठी अब जना लिखिए अ आप ल ही सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिखे डरी गुण सब्सक्राइब उल्टक इनद Totally इंडिया को आधे तरहला दिलाता है कर राश्पाती दिलाता है तथा अन नयाधिसों को CGI को सपत राश्पती दिलाता है तथा अन नयाधिसों को सपत CGI दिलाता है अन नयाधिसों को सपत CGI दिलाता है ठीक है? सपत हो गई अब लिखिए Article 126 हा राजपाल केरल के रहे है ठीक है? केरल के इधे सुबबराओ कहां के थे करनाटक के थे सुबबराओ करनाटक से ही थे वो करनाटक के उससे गए थे हाई कोड से गए थे जब वो बने है सुब्रीम कोड के नयाधिस ठीक है? लिखे Article 126 Article 126 लिखे Article 126 जो है कारेकारी मुखनयधिस की बात करता है कारेकारी मुखनयधिस कारेकारी मुखनयधिस आप देखे कारेकारी मुखने अधीस क्या होता है जिस समय मुखने अधीस अपने पदपर ना हो उस समय राष्ट्रपती सुप्रीम कोट के ही किसी अन्ड नयाधीस को वरिष्ट जो भी नयाधीस होगा उसको क्या कर देगा कारेकारी मुखने अधीस की कुर्शी पर बठा देगा उस समय उसको सारी पावर cgi वाली प्राफ्ट हो जाएंगी तो लिग लिजे कारेकारी मुखने अधीस जिस समय मुखने अधीस अपने पदपर नहीं होगा अग LGBT समय मुख नदीस अपने पतपर नहीं को उससमें को सुप्रीम कोट के वरिष्थम ने आध्यस को के उस समय सुप्रीम कोट के वरिष्थम ने यदीस को कारेकारी मुख ने डिस न्यूक्त किया जाएगा उस समय सुप्रीम कोट के वरिष्टम नयदीश को कारेकारी मुख नयदीश न्यूक्त किया जाएगा अब लेखे आर्टिकल 127 एड हॉक मजिस्ट्रेट तदर्ध नयदीश अगर किसी समय सुप्रीम कोट के नयदीशों का कोरम पूरा नहीं है कोरम मतलब क्या होता है इतनी मिनिमम सदस्चंख्या जिसके बिना कारवाही संचाल इतना हो पाए जैसे कि रोक सभागा कॉरम के हम बात करें तो दस प्रिश्चत होते हैं वैसे सुप्रीम कोर्ट के जो नयाधीस है । हुथ आगर किसी समय सुप्रीम कोर्ट में कॉरम पूरा नहीं है यह नहीं है तो उस समय क्या किया जाएगा कुछ अड हुख मजिस्ट्रेटर को पूरे ना होतो कोरम यानि छे ने अधिस पूरे ना होतो भारत का मुख ने अधिस तो भारत का मुख ने अधिस राष्ट्रपती की राष्ट्रपती की पूरो अनुमती से तो भारत का मुख ने अधिस राष्ट्रपती की पूरो अनुमती से ठीक है किसी भी हाई कोट के मुख ने अधीस को किसी भी हाई कोट के मुख ने अधीस को या फिर देखे सुनो अगर किसी समय सुप्रीम कोट का कोरम पुरा नहीं है निकि छह सदस नहीं है तो जो सीजे आई है चीफ जटीस अपंडिया वो राष्ट्रपती की पूर अनुमति ले करक और राश्टपति उन नामों पर क्या करेंगे साइन करेंगे अब जो सीडशी सफ इंडिया है क्या करेगा वह किसी भी हाई कोट के मुखने इसको या फिर उस हाई कोट के किसी भी अन्य नादिस को जो भी सुप्रीम कोट का नादिस बनने की योगता रखते हूं अगर सुप्रीम को नहीं नहीं लेगास चे किसी कर लेगा सुप्रीम कोट में आपउइंट कर लेगा यहां पर appointment की power किसको है CGI को लेकिन किसकी पूर अनमती पर राश्पती की उससे राश्पती से पहले पूर अनमती ले लेगा ठीक तो लिखे अगर किसी समय कोरम पूरा नहीं है तो CGI राश्पती की पूर अनमती से हाई कोट के मुख नाधिस या फिर किसी भी अन्य नाधिस को जो की सुप्रीम कोट का नाधिस बनने की योगता रखता हो उसे तदर्ध मैदीष के रूप में उसे तदर्ध नाधिस की रूप में न्यूक्त कर सकता है कि फिले को थदर्ध नाधिस को चाहिए वेतन एंवं बद्त्य पलते हैं तदध नयाधीस को वही वेतनय भत्ते मिलते हैं जो कि सर्वोच नयले के नयाधीसों के लिए निर्धारित हैं ठिक ठिक ना और यह जो राष्ट नयाधीस है इनके वेतना भत्ते के निर्धारन कौन करता है कि वेतना भत्ते के निर्धारन कौन करेगा काउंसलों मिनिश्ट्री राष्ट्रपती या फिर संसाद या फिर चीफ जश्चित अप इंडिया अगर आप रश्च्राइपाल पाहली बाद सुप्रीम कोट्ट है राज जपाल की वकाते नहीं है उसके बारे में कुछ बोल पाने की अभी चार-पांथ दिन पहले च्छे दिन पहले के न्यूज है कि सुप्रीम कोड के नया अधीसों के वेतन बढ़ाने के लिए क्लिए बिल प्रसुत किया गया है और ऐसा जो बिल है वो संसद जो है केवल लोकसभा को ही में पावर है लोकसभा ने अगर पास कर दिया तो अधीस वह बात तब आएगी जब यह कहा जाए कि सुप्रीम कोड की जो नया अधीस इनका वेतन किस पर भारित है तो भारत की संचे निधी पर जो वेतन भारित होते हैं उनको किसी भी कंडिशन में रोका नहीं जाता वह देना ही देना पर परोना परोना जो लग जाए दि लेकिन हाँ एक शीजह भी है कि अगर माली जब फाइनेंशियल इमर्देंसी लग गई तो उस समय में के वेतन को रोक दिया आता है उस समय के बेक्सक्त का राश्पति का अगर अगर फाइनेंसियल लगी तो राश्पति का ठीक है तो ठिक तो इनके वेतन और भातों का निज़ान कौन करेगा संसत करेगी अब लिखे आर्टिकल 128 आर्टिकल 128 आर्टिकल 128 सेवा निवरत नयाधिसों की पुनाह नियुक्ति सेवा निवरत नयाधिसों की पुनाह नियुक्ति भाई 55 साल की उम्र में क्या हुआ सुप्रीम को कोड का नयाधिस नियुक्त हो गया सेवा निवरत हो गया पूलिए सेवा निभलत हो गया अब यह कहा गया कि कहीं पर भी यह अपनी सेवाइं नहीं देगा लेकिन एक कंडिसेन ऐसी है कि उन सेवा को कभी-कभी हम देखेंगे बहुत सारी जो वह होती है क्राशी जिस्तुरी संसाय होती तमाम होती है उनका क्या बना दिया आता है इनको हैड मना दिया जैसे कि मानुव अधिकार आयोग इन सभी में जो नया अधीस क्यों बढ़ा जाता है उसके अधिस क्यूप में इनी सेवर निवरत ने अधीसों को बहुत सारी साथ ट्रैक कोर्स है वहां पर भी ऐसी सेवर तो डिशाठी जो रिटार हो गया है वह अपने बाद फिर कैसे अपोइंट हो जाएगा तो देखिए क्या होता है अगर किसी समय सुप्रीम कोट के कारभार में अचानक से व्रद्धी हो गई और अचानक से व्रद्धी हो गई तो उस व्रद्धी के अनुसार तुरंत तो नया धीसों को कि संख्या बढ़ाई नहीं जा सकती क्योंकि नया धीसों की संख्या भी बढ़ाने का संसत को है संसत बिल लाएगी फि बिल चलो पास भी हो गया फिर राष्ट पती पता चले साइन नहीं कर रहा है हां तो यहां पर क्या होगा जो चीफ जिस्टिस आफ इंडिया है वह राष्ट पती की पूरा अनमती ले करके इन सेवर निवरत नय अधिसों को क्या करेगा कुछ समय के लिए विसमानता दो साल के होता है क्या करेगा अधिकतम दो सालों के लिए एक बार में और फिर अगर दो साल ते फिर बढ़ाना तो फिर से वही चीज प्रोशीज लाए जाएगा दो साल के लिए कर लेगा जब तक की कारभार ज्यादा है ठीक और इनके जो वेतन भत्ते निर्धार्ण कौन करेगा राश्पती करेगा तो लिख लिजए अटकल 128 सेवर निवरत नयजिसों की पुनाह नियुक्ति लिखे यदि यदि सर्वोच नयले के यदि सर्वोच नयले के कारभार में यदि सर्वोच नयले के कारभार में अचानक व्रद्धी हो जाए यदि सर्वोच नयले के कारभार में अचानक व्रद्धी हो जाए तो CJI CJI राष्टपती की CJI राष्टपती की पूर्व अनमती से तो CJI राष्टपती की पूर्व अनमती से तथा सम만्धित नयाधीष कि सहमती पर फ़ीच नहीं कि अबरज़स्ती États पॉइंट कर लिया जाएगा ततल संबंधित नयाधिस कि सहमती पर उसे सधार रणते हैं दो साल के लिए सुप्रेम कोट में सुप्रेम कोट में अपउट कर सकता है या नियूक तो कर सकता है सुप्रीम कोड में नियुक्त कर सकता है तथा ऐसे नयाया धीसों के वेता नयव भत्तों के निर्धारण राष्ट पती करता है आठ नहले काज़िए आठ का 10. साथु ठीक्स के अब लेगों के अब लिखे और 308 साथ आठ दीकेस आप लेक हुष्ट अ आ बलेक अब लिखे आठ जॉन तीस अब लेक हुष्ट साफ रिकॉर्ड है अब लेखनयले का मतलब होता है कोर्ट ओफ रिकॉर्ट कोर्ट ओफ रिकॉर्ट अब लेखनयले क्या होता है अब आपने बहुत बार बहुत सारे डिसीजन्स में सुना होगा हाई कोड या डिश्ट्री कोर्स में वह कोड करते हैं सुप्रीम कोड के किसी निर्णय को कोड कर ज्रीत है मतलब उसका क्या करते है रिफेरेंस देते हैं बहinson के सपरीम कोड का है पाप जी forgiven Schulz dwell डे रखा है अब लिकीन दे रखा में और भूजर दे रखा है तो आफ हाइक रूस्ट्रीक फ्र offenses कि कर दे रखा लें न अपड़ मारनी की सजा दो दिन होगी सुप्रीम कोट ने रखा तो अब वकीलों को कुछ नहीं करना जो घरो में तुम वकीलों मुटी मुटी किताबे देखते हो ना वह कोई कानून समंधित किताबें नहीं होती वह सब क्या होती हैं वह कोट अब रिकॉर्ड से होते हैं इस देघर में भी किताबे इस तरीके से रख यूह हैं और आई पी की की किताब हो गी सुनो किताबें weighed होती है वह होती है सुप्रीम कोट के जजमेंनंट्स को बलते हैं कोसόσं रिकॉर्ण कहलाते हैं और इन्हीं को हई records का reference दिए जाता है हाई कोज दिया है उन्होंने कहा था दो दिन ही है तो कि आप दो दो दिन आप इसमें कर दीजिए तो अब वह जो है दो दिन से ज्यादा नहीं कर सकता क्या अगर सेम वह सारी कंडिशन है ठीक है तो आप तो प्रिकॉर्ट के किसी दिशिजन को जजमेंट को हाइप कोर्ट और डिश्टी कोर्ट में एजा सच वह सच का रूफ में काम करेगा ठीक है एजा सच एविडेंस या फिर एजर रिफ्रेंस प्रस्तुत किया जाता है और बस वहां से फिर सारी कहानी खताम फिर आपको सिद्धर नहीं करना कि कितने दिन की सजा होनी चाहिए हाई कोट क अब लेख न्याले से अर्थ अब लेख न्याले से अर्थ है कि अब लेख न्याले से अर्थ है कि सर्वोच न्याले का निर्णे सर्वोच नयाले के निर्णे को सर्वोच नयाले के निर्णे को रिकॉर्ड सर्वोच नयाले के निर्णे को रिकॉर्ड के रूप में सुरच्छित रखा जाता है अब लेक न्याले से अर्थ है कि सर्वोच न्याले को रिकॉर्ड के रूप में सुरच्छित रखा जाता है और इन्हें और इन्हें अधिनस्थ न्यालों में और इन्हें अधिनस्थ न्यालों में सक्ष के रूप में और इन्हें अधिनस्थ न्य साइस कि रूप में प्रशुत किया सकता है कि परक्राफ के लिए अब लेक ने लेका के ढूले के अधार पर सरोच को सुर्वेम पुढ़ को आव्मानना के लिए अव्मानना के लिएमानल मतलब क्या होता है उसकी आव्मानना करणा मैं हाओ अभले ला कर देना उसके बात की या फिर उसको उसको क्या कर देना ह Army nurse in a harsh खेंच महुलें को ही संद देने का अधिकार है अगर माली जिस नाधिन स्न्याले ने उसकी कोई बात नहीं मानी अभी कुछ समय पहले वो केस आया था ना कौन से वकील थे वो कौन से भूसन थे अरे बहुत बड़े वकील नहीं थे अभी पिछले साल का तो था करोना के समय में उन्होंने बोल दिय है था daa daa cg को जो यह उसका औरी कर रहे हैं को इट प्रोटो कॉला का फॉलो नहीं कर रहे हैं बोस्ते चंद्रभुर्ट ago सब्सक्राइब कर दिया और उसकी उनके ऊपर क्या लगा दिया सुप्रीम कोट की आउ मानना सब्सक्राइब क्या सब्सक्राइब कर दिया और उनके ऊपर लगाए गया एक रुपय का लगा जायें तो तुम्हारी ऊपर एक वह वह हो गया केस तो रूपसित ओगया इसका एक क्रुपय का मतलब नहीं है दंड मतल्ड रपकाई आप सजा होगी हो गया तो पर आप को किसी कि अबगी ऑप सर्कारी नोकरियों कि उनने नहीं तो प्रसांद मुर्सवर्श से वंचिद हो चुके हैं लेकि इतने बड़े वकील कि एक हेरिंग की दस दस बारा बारा लग रुपा एक डेट की फीश है उनकी उनलों की एक डेट आगे बढ़ाया तो फाइन का मतलब जैने अगर आपकी उपर दो सिद्ध हो गया उनकी उपर तो एक करोन का भी फाइन लगा दिया था ना वो भी उसके लिए कोई बड़ी बा खेख गयर अगर कोई कमेंट किया इसका मतलबि सुप्रीम कोट नहीं है यह उनका क्या का मैं सी लूए हूं और सी जी मतलब सुपीं मचेंड़ कर दी Call तो यह बड़ी बात एक रुपाए का वो नहीं है बड़ी बात है कि मतलब सी जी आइए के ऊपर उपने कोमेंट किया व और यह भी कुछ गलत तो है नहीं पूर्ण लगा हुआ है तो यह बाहर क्या कर रहे हैं बिना मास्क के और भी सीजी आई तो उन्हें ने का यह तो सुप्रीम कोट को अवहेलना के अधार पर सुप्रीम कोट को अवहेलना के अधार पर दंड देने का अधिकार होता है अविलेख नैले के अधार पर सरोच नैले को अवमानना के अधार पर दंड देने का अधिकार होता है आव मानना दो प्रकार की होती है पहला लिखे सिविल आव मानना दो प्रकार की होती है पहला सिविल आव मानना लिखे सिविल आव मानना पहला लिखे कोर्ट के निरने को कोर्ट के निरने को मानने से इंकार करना कोट के निर्णे को मनने से इंकार करना या सारजनिक रूप से या सारजनिक रूप से निर्णे की आलोचना करना या सारजनिक रूप से निर्णे की आलोचना करना मतलब अगर सुप्रीम कोट ने आपको कोई जज्जमेंट सुनाया है और आप जो है कह रहे हैं कि हम तो यह मा लगाया गया है ठीक सारुदिनिक रूप से आप उसकी क्या कर रहा है आउहिलना कर रहे हैं तो आप क्यों पर क्या लगा जाएगा आपको आपके उपर आउमानना क्या धार पर आपके उपर किस्ट चला दिये जाएगा क्या आपने सुप्रीम कोट के दूसरा आपसे क्रिम अवमनना है क्रिम आउमानना लिखे नहाले के न्याले के निर्णा के विरुद्ध कोई ऐसा लेख लिखना है कि नेरिखना या भाशंद इना जिससे नियाय पालिका की प्रतिष्ठा का हनन होता है ये नियाय कारवाही ये नियाय कारवाही बाधित होती है या नियाई का कारवाही बाधित होती है, जिसके कारण नियाई पालिका की प्रतिष्ठा का हनन होता है, या फिर नियाई का कारवाही बाधित होती हो, तो क्या लग जाएगा? क्रिमिनल आऊ मानना लग जाएगी है वह मानना दो तरीके कि सुप्रीम कोड जये दिया आप उस जय乾्ज्स disturbance को नहीं मान रहें हैँ सुप्रेम कोडनी कोड नियंकरो है तो आपीड नहीं माना दूसरा आप सामोही केまた सकव marketers गार करके आप क्यaire सुप्रीम कोड तक फर्जी अंप इसे बोल रएंगा हम नहीं माने वह तो क्रिम से बता रही है और अगर हुआ तरुम में चल रही है उस दौरान क्या चल रही है सुप्रीम comes के लिए पुल रहा है ना रहा है ना करना हुआ और ईसकी जो है क्या है कि पाधित होगी दोगे जो क्या आप क्या कर दे रहे हैं तो यह वाह को क्या कर दे रहे है तो उस्रे क्यों कि नया कारवाई बादीत होंगि तो आपके उपर क्या चल जाएगा क्रिमनल और मैhst करें की रचना ड्रचनात्मक remains हैं लखे रचनात्मक अलोचना को हाँ भाचनात्मक अलोचना को स्विक्रति परदान की गई गई है कि रचनात्मक अलोचना को श्कृति प्रदान की गई है तथा इसे तथा इसे मांना कि स्रेड़ी से बाहर रखा गया है था इसे अलोचना अलोचना ये रचनात्मक क्या है कि पर इसको अवमानना के स्टेड़ी से बाहर रखा गया अब क्या होती है रचनात्म का अवमानना क्या है पदा चले सुप्रीम कोड़ को जजमेंट आया आप उस पर जजमेंट बहुत सारे क्रिटिक्स होते हैं ना जो क्या लिखते हैं जो लेख लिखेंगे वह पच्छ भी ल लिखेंगे सुप्रीम कोड के क्या जजमेंट रहे उन जजमेंट में क्या जो है चीजों को और समाहित किया जाना चाहिए था उसमें वाक और अव्यक्ती वगेरा या फिर कुछ भी चीजें हैं लोगों के फंडामेंटल राइट इसेटरा कुछ भी चीजे आगर वह लिख लिखेंगे ना कि क्यों मूवी देखनी चाहिए क्यों नहीं देखनी चाहिए नोरा फतही का डांस देखने लाइक था सलमान खान की एक्टिंग नहीं देखने लाइक थी सब लिखते हैं तो सुप्रीम कोड के भी ऐसे जो है जो जजजमेंट है उसकी क्या होते हैं पेपर म लोगों के सामने चीज रक उसको और मना ये माना गया इसको क्या गया इसको रचनात्मक अलोचना कहा गया अलोचना मिस्क्या होती है कि अगर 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 आप तरक के साथ अलोचना कर रहे हैं तो उसको आउमाना नहीं वाना गया ठीक है चलिए क्यों गया हुआ हाँ अब एक आर्टिकल और समय क्या हो गया चलिक लिख लेते हैं भी एक आर्टिकल और लिखिए आर्टिकल एक्सुच्छनेले को अपने ही निरणय का पुर्णा विलोकन करने का धिकार है कि यानि कि यह बैखिकोंज को एक उप्रावी लूकन कि सक्टी देती है शुपरेम और र cripples को अपने ही दृट के आपने ही का पुर्णा विलोकन यानि कि कि रिव्यू अपने ही निर्णे का पुन्डा विलोकन करने का धिकार है है ऑफ कि पहरा अपस्ट करके लिखे जड़ा अजो यह नहीं पहला सप्रीम कोट अपने दिए गए निर्णे को अपने दिये गए निर्णे को कभी भी बदल कर अपने दिएके निर्णे को कभी भी बदल कर अपने दिएके निर्णे को कभी भी बदल कर नया निर्णे इस्थापित कर सकता है अब पराग्राफ चेंज करो अब पराग्राफ चेंज करके लिखो सिविल और क्रिमिनल मामलों में एकल नयाधीस बेंच से लेकर तीन नयाधीस बेंच तक तीन नयाधीसों की बेंच तक के दौरा बिंच तक के द्वारा मामलों का पुर्णा विलोकन किया जाता है सिविल और क्रिमिनल मामलों में एकल नया धीस बिंच से लेकर के तीन नया धीसों की बिंच तक के द्वारा मामलों का पुर्णा विलोकन किया जाता है कि अस बलाग देशेना कि दिएः टैवी आभि कोई स्यमा मामला है यह क्रिमिनल मामला है आभ इस त्रीम इनल मामले में सुप्रीम कोंट जज्मेंट बोला किसी की संदर में इसक्रांशी की सजा देदी अब क्या किया सुप्रीम कोट के पास फिर से प्याइएल वगएरा पहुची है प्याइएल पहुची सुप्रीम कोट के पास अधिकार है प्याइएल को रिफ्यूज भी कर सकता अगर सुप्रीम को एक्सेट कर लिया वह क्या करेगा उस मामले की फिर से सुनवा को एक्सेप्ट कर लेगा और फिर से उन तथ्षों को भी देखकर वापस सुनवाई करेगा वापस से मामली की जाश करेगा आप अगर सुप्रीम कोड को लग गया कि नहीं अर्फासिक सिजा ज्यादा हो गई थी कुछ ऐसे पॉइंट्स आ गए कि आज इवन कारावाज की संब्धान के किसी परावधान से संदर्व में संब्धान के किसी परावधान धारती वो पैठी के मामल चल रहा था अलेकर ।रह कि यह यह थी कि प्रियमबल अंग है समिधान का यह भी तो एक पॉइंट था तो यह क्या है यह जो है समवधानी पुर्णा विलोकन है इससे पहले क्या हो चुका था यहां पर क्या कर रही अपने जज्मेंट को बदल रही है सुप्रीम पॉट तो अब यहां पर चुकि लेखे समवधानिक पुन्डा विलोकन हो रहा है अपने फैसले को बदल रही है है तो आठीक एक सुएस लेकिन यहां पर जो जजो की बैंच है वो कितनी बैठेगी पांस समवधानिक पुन्डा विलोकन में नियून्तम नियून्तम पांच जजों की बैंच से लेकर नियून्तम पांच जजों की बैंच से लेकर 13 जजों की बैंच 13 जजों की बैंच ही किसी मामले का पुन्डा विलोकन कर सकती है पुन्डा विलोकन कर सकती है अब देखें इसी जो आर्टिकल बस दोनट जो आर्टिकल 137 है नाइक पुर्णा बुलोकन वाला इसी में एक तर्म का इजात हुआ मोई केश में रूपा हुल्रा पदिबात्मी थे और केस पहुआ सुप्रीम कोड दो हजार दो में सुप्रीम कोड ने चीक पाइज का जो जो मैंने कहा ना कि सुप्रीम कोड ने अगर एक बार जजमेंट दे दिया आपने पुर्णा वीलोकन कर रही है तो उसके लिए क्या करन प्राधी घुषित है जिसको मिल चुकी है फांसी की तो क्या होगा उस वह यह उसके परिवार वाले क्यूरेटिव याचिका दायर करेंगे भाई देखे पहले तो हाई कोड ने कहा मिर्ट और अब यह कोई एक अभी रास्ता भी भी खुला आए अभी रास्ता खुला और वह रास्ता है क्यूरेटिया चुक्त बता रहा हूं ना राश्पति ने वह कह दिया भाई अभी तक रहां सिक्वाटि अभी जनुरी को वह कर दे शमादान कर दे अब राश्पति में पर कहते कि नहीं इस वक्ति को तो मिर्ट दंध ही दिया जाना चाहिए अब उसके पास यह एक रास्ता और है क्यूरेटी अच्का का उसके तहत वह सुप्रीम कोड के पास यह तथ रखेगी यह उसका यह उसक यह उसके आधा लेड़ेजाना ताफ फुछोना कि यह क्या है कि यूरेटी याचि का अब अर्फिये ना क्या है्या और यह वीजोंअ आज है आए पाहले जो है यह क्या यह क्या है क्यों भी गड़ गया चुप आ रहा कर जो जब तक मैं बताया करूं है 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 सामने सामने बीठा करो तो तो आप उसके परिवार वनों के पास एक अभी एक खुला हुआ है उनके उसमें तीर तीना क्यूरेटी आज का उसकी रेटी आजका में सुप्रीम कोर्ट को ये समाधान कराएंगे कि जिस समय आपने मिर्टुदन सुनाय था ना उस समय धिए गये थे जिन तत्थों को कंसीडर जैसे मैंने भी बताया ना कोंण भलोकन उन तत्थों को अभी अगर सामिल किया जाता तो हो सकता है कि सुप्रीम इक आई का सधान था थे जो है सो मुझ्रीम चूट जिए लेकिन एक ऐसे को सजा ना हो जाए जो कि आैं नह mano तो अब उसी के आधार पर सुप्रीम कोर्ण खरें कि करेंगे क्रूंट एक्षेप्ट करेगी और क्यून्हूती शब्मएं रूपा। वंस नुए वर्सेश असोखुरा केश्में तुली क्विए ने लेजिए है क्यूरीं अच्छुछ आसो रा हुर्णा एच यू डबल आरहर हुल रहे हुल रूपा रहर संमय तुखा गरे तिक कर सब्सक्राइब में सरोश रहे में की एच्छी आच्छीका शोप्रेइम कोटने कुरेट्य राशिकश का प्रचलन आरंभ किया आरम किया इसके द्वारा इसके द्वारा इसके द्वारा इदी किसी अपराधी घोसित विक्ति को इसके द्वारा इदी किसी अपराधी घोसित विक्ति को सर्वोच नैले के अंतिम निरने और राष्टपती के सर्वोच नैले के अंतिम निरने और राष्टपती के छमादान के इंकार के बाद भी स्वैम को निर्दोशाबित करने की संभावना दिखती है स्वैम को निर्दोशाबित करने की संभावना दिखती है तो वह निर्दोशाबित करने की संभावना दिखती है नजल नए तथों को सर्वोच नैले के संभक प्रस्तुत कर सकता है सरवोच नेले के समुख प्रस्तुत कर सकता है ठीक है चलिए अब यहां पर सरोच नेले को जिकार है कि यूट्य यज का एक्सेप्ट करें यह ना करें अगर उसको लगा वह तो जो डूब रहे है वह तो तो उस्पीर हाथ पहु चलाए गही ना वो मरने वाला तो तो हाथ पह स्व 59 forgiveness को फथांसी मुकबर और युश्द सब्सक्राइबfish सब्सक्राइ calm wrapping खैने क्या किया सब्सक्राइब कर यह उसना नहीं अब हम इसी काबिल नहीं कि उन को रिकंस की यह सके भी चले मिलते है कल निए क्या लिए क्या Rs.